दोस्तों, ये है चंदा का घर और चंदा के पति अभी अभी खेत से आए हैं और बिस्तर पर आराम कर रहे हैं। तो चलिए देखते हैं आगे क्या होता है। और यहाँ चंदा सोनम को क ख ग पढ़ा रही है। अच्छा चलो सोनम बेटा, मैं तुम्हें क ख ग सिखा देती हूँ, अब तुम मार नहीं खाओगी टीचरनी दीदी से। मुझे तो समझ में नहीं आता है कि तुम पढ़ाई क्यों नहीं करती हो, कितना आसान है क ख ग। चलो मैं अच्छे से याद करा देती हूँ, अच्छे से याद कर लो, ठीक है। अच्छा चलो सोनम बेटा, मैंने सिखा दिया है ना तुम्हें, अब मुझे पढ़कर सुनाओ। अच्छा ठीक है मम्मी, मैं अभी आपको सुनाती हूँ। क ख ग घ ड़ च छ। अरे वाह सोनम बेटा, तुम्हें तो पूरे हिंदी के अक्षर याद हो गए हैं, बहुत ही अच्छे। ऐसी ही पढ़ाई करा करो, फिर मैं तुम्हें डॉक्टर बनाऊंगी। हाँ मम्मी, मुझे भी डॉक्टर बनना है। अब देखना मैं बहुत ही अच्छे से पढ़ाई कर लूँगी और डॉक्टर बन के दिखाऊंगी। हाँ हाँ सोनम बेटा, तुम तो मेरी प्यारी बच्ची हो, मुझे पता है तुम बहुत ही बड़ी डॉक्टर बनोगी। <laughs> अरे सोनम के पापा, आपको क्या हो गया? जब से खेत से आए हैं तब से बिस्तर पर लेटे हुए हैं, क्या हुआ आखिर आपको? अच्छा सोनम के पापा, घर में कोई सब्जी नहीं है बनाने के लिए, आप एक काम कीजिए, बाजार जाकर सब्जी खरीद लाइए।
अच्छा ठीक है सोनम की मम्मी, अभी थोड़ी देर बाद जाता हूँ। खेत से आने के बाद बहुत ही कमर दुख रहा है, थोड़ा आराम कर लेने दो। ये सोनम की मम्मी भी ना।
अच्छा ठीक है सोनम के पापा, आप थोड़ी देर आराम कर लीजिए। लगता है सोनम के पापा ने आज बहुत ही मेहनत की है खेतों में। अरे वो तो नेहा है। अरे नेहा, कहाँ पे जा रही हो? यहाँ पे आओ ना ज़रा, इतनी जल्दी जल्दी कहाँ जा रही हो? चलो चलो चिंकी बेटा जल्दी चलो, वरना सब्जी वाला चला जाएगा। अरे चंदा आवाज़ दे रही है क्या मुझे? अरे चंदा तुम, क्या हुआ? जल्दी बताओ, मैं बहुत ही जल्दी में हूँ। अरे अरे नेहा, इतने जल्दी में कहाँ जा रही हो? आओ थोड़ी देर बैठो यहाँ। नहीं चंदा, बैठने का समय नहीं है, गाड़ी वाला आया है सब्जी लेकर, सुना है एक गोभी पे एक गोभी फ्री दे रहा है, मुझे जल्दी जाना पड़ेगा। और वहाँ पर तो बहुत ही ज़्यादा भीड़ लगी है, सारी सब्जी ख़त्म हो गई तो। अच्छा मैं चलती हूँ चंदा, चलो चलो चिंकी बेटा जल्दी चलो। अरे क्या बात कर रही हो नेहा, सब्जी वाला आया है क्या? और एक गोभी पे एक गोभी फ्री दे रहा है। मेरे घर में भी सब्जी नहीं है, मैं बस लेने ही जा रही थी, जरा बताओ तो कहाँ पे है? अरे चंदा आंटी, वो नाके पर है। चलो चलो मम्मी अब चलते हैं, वरना गोभी खत्म हो जाएगी। हाँ हाँ चिंकी बेटा चलो जल्दी से। अच्छा चंदा मैं जा रही हूँ, तुम तो स्कूटर पे भी आ सकती हो। क्या कहा, स्कूटर? अरे हाँ अच्छा आइडिया है, चलो एक काम करती हूँ, स्कूटर पे मैं ही चली जाती हूँ। सोनम के पापा का तो कमर दर्द कर रहा है, बहुत ही सस्ती सस्ती सब्जी मिल रही है। अच्छा सोनम के पापा आप आराम कीजिए, मैं स्कूटर लेके जा रही हूँ सब्जियाँ लाने के लिए। चलो चलो सोनम बेटा जल्दी करना पड़ेगा। चलो जाती हूँ, पर्स और पैसे भी ले लेती हूँ। और ये बोलकर चंदा जल्दी से जाकर पैसे लाने लगती है। काफ़ी दिनों बाद सब्जी की सेल लगी है, एक काम करूँगी राधा को भी बुला लूँगी, वो भी जाकर सब्जियाँ खरीद लेगी। हाँ हाँ।
अरे मैंने पैसे यहीं पर तो रखे हुए थे, कहाँ गया आखिर? हाँ हाँ मिल गया। और यहाँ चंदा जल्दी से अपना पर्स लेकर सब्जी खरीदने के लिए निकल पड़ती है। अच्छा चलो सोनम बेटा देर मत करो, चलो आओ जल्दी से स्कूटी पर बैठो, हमें जाना है सब्जियां खरीदने के लिए। ये बोलकर चंदा स्कूटर पर बैठ जाती है। और यहाँ चंदा और सोनम स्कूटर पर बैठ चुकी हैं। तुम अच्छे से बैठ गई ना सोनम?
अरे सोनम की मम्मी रुक जाओ, मैं जा रहा हूँ सब्जियाँ लाने के लिए, तुम मत जाओ।
कोई बात नहीं सोनम के पापा, आप आराम कीजिए, मैं जा रही हूँ सब्जियाँ लाने के लिए। थोड़ी और देर हो गई तो सारी सब्जी ख़त्म हो जाएंगी। अच्छा सोनम तुमने कस के पकड़ा हुआ है ना, मैं गाड़ी स्टार्ट करने जा रही हूँ। हाँ मम्मी मैंने कस के पकड़ा हुआ है। और ये कहकर दोनों स्कूटी पर बैठकर जाने लगते हैं। चलो जाती हूँ जल्दी से, अभी तो राधा को भी लेना है रास्ते से। चलो सोनम बेटा, हम राधा आंटी के घर पर पहुँचने ही वाले हैं। यहाँ चंदा और सोनम राधा के घर पर पहुँच जाती हैं। अरे बहुत ही ज़्यादा लेट हो रहा है, सारी सब्जी ख़त्म हो जाएंगी। अरे राधा, अरे ओ राधा कहाँ पर हो तुम, जल्दी आओ यहाँ पर। अरे ये राधा कहाँ पर चली गई, श्याम तो अकेले ही सोया है वहाँ पर। यहाँ राधा छत पर सूखने के लिए मिर्चियाँ फैला रही होती है। चलो अच्छा है मैंने मिर्चियाँ सूखने के लिए डाल दी, कितनी अच्छी धूप निकली हुई है। अरे अरे ये तो चंदा दीदी की आवाज़ है। अरे ओ राधा, अरे चंदा दीदी आप है क्या? रुको रुको मैं अभी नीचे आती हूँ। क्या राधा छत पर क्या कर रही हो, जल्दी आओ नीचे, चलो हमको चलना है। अरे हाँ दीदी अभी आई, लेकिन कहाँ पर जाना है हमें? अरे राधा ज़्यादा सवाल मत पूछो, जल्दी से तुम नीचे आ जाओ। अच्छा हाँ दीदी रुकिए, मैं अभी आती हूँ नीचे। ये बोलकर राधा जल्दी से सीढ़ियों से नीचे आने लगती है। क्या हुआ है आखिर, दीदी कहाँ पर जाने के लिए बात कर रही है? चलो जाकर देखती हूँ। क्या राधा, मैं तुम्हें कब से बुला रही थी। अच्छा चलो बैठो जल्दी से, हम लोग जा रहे हैं। अरे दीदी लेकिन हम लोग कहाँ पर जा रहे हैं, आपने तो मुझे बताया ही नहीं। अरे राधा सब्जियों की सेल लगी हुई है, चलो जल्दी। अरे मम्मी लेकिन आप तो मुझे भी लेकर जाने वाली थी, लेकिन आपने तो मुझे शाम को दे दिया खिलाने के लिए। हाँ सोनम बेटा तुम तो मेरी अच्छी वाली बच्ची हो ना।
मम्मी आप तो हमेशा ही ऐसा करती हैं। ठीक है फिर आपको अगली बार मुझे आइसक्रीम खिलाने के लिए लेकर जाना पड़ेगा।
अच्छा ठीक है सोनम बेटा, मैं तुम्हें आइसक्रीम खिलाने लेकर चलूँगी, लेकिन आज शाम का ख्याल रख लो अच्छे से। अच्छा बैठो राधा तुम। हाँ हाँ दीदी रुकिए मैं अभी बैठती हूँ। लेकिन दीदी मैं तो पहली बार स्कूटर पर बैठ रही हूँ, मुझे डर लग रहा है। अरे राधा तुम भी ना, चलो अच्छे से पकड़े रहो मुझे, मैं स्टार्ट करने वाली हूँ गाड़ी। दीदी लेकिन धीरे धीरे चलाना गाड़ी, जल्दी में कुछ गड़बड़ मत कर देना।
हाँ हाँ राधा, अच्छा चलो हम चलते हैं, बहुत ही ज़्यादा देर हो रही है, चलो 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 जल्दी।
अरे दीदी धीरे, आगे गाय है। अरे आ यहाँ जल्दी जल्दी चलाने के चक्कर में राधा और चंदा का एक्सीडेंट हो जाता है और वो दोनों स्कूटर से गिर जाती हैं और उन्हें बहुत ही ज़्यादा चोट लग जाती है। अरे आ, अरे दीदी आपको ज़ोर से तो नहीं लगी ना? आ, बहुत ही ज़्यादा दर्द हो रहा है। आ, अरे राधा कहाँ पे हो तुम? दीदी मैं यहाँ पर हूँ, बहुत ही ज़ोर से लग गई मुझे। दीदी आप ठीक तो है ना, ज़्यादा चोट तो नहीं लगी आपको? अरे राधा बहुत ही ज़ोर से चोट लग गई, सर पर बहुत ही खून गिर रहा है। अरे मम्मी और राधा आंटी तो स्कूटर से गिर गई हैं। अरे मम्मी मैं अभी आ रही हूँ। ये बोलकर सोनम जल्दी से भागकर अपने मम्मी के पास जाने लगती है।
अरे राधा आंटी आप ठीक तो है ना, आपको तो बहुत ही ज़्यादा चोट लग गई है। अरे मम्मी आपको भी बहुत ही ज़्यादा चोट लग गई है, अब मैं क्या करूँ? उठिए ना मम्मी, उठ जाइए जल्दी से। चलो मैं जाती हूँ जल्दी से नर्स आंटी को बुला कर लाती हूँ। हाँ हाँ जाती हूँ जल्दी से। मम्मी आप लोग टेंशन मत लीजिए, मैं अभी जाती हूँ।
ये बोलकर सोनम नर्स दीदी को बुलाने जाने लगती है और यहाँ नर्स दीदी राधा के घर के आगे से ही गुजर रही होती हैं।
अरे नर्स दीदी अच्छा हुआ आप मुझे यहीं पर मिल गई। चलिए चलिए देखिए मम्मी और आंटी स्कूटी से गिर गई हैं।
अरे क्या बोल रही हो सोनम बेटा, चलो हटो मुझे देखने दो आखिर क्या हुआ है यहाँ पर। अरे लगता है दोनों का बहुत ही बुरा एक्सीडेंट हुआ है। चलो सोनम हमें इन्हें ले जाकर खटिए पे लेटाना होगा। यहाँ नर्स दीदी चंदा और राधा को लाकर खटिए पर सुला देती हैं। अरे आजकल के लोग भी ना गाड़ी को चलाते नहीं उड़ाते हैं, तभी तो ऐसी दुर्घटना हो जाती है। अच्छा सोनम बेटा मुझे पानी लाकर दे दो, मैं इनका घाव पोंछकर पट्टी कर देती हूँ। चलो जाकर देखती हूँ आखिर इनको कहाँ कहाँ चोट लगी है। खून तो लगता है बहुत ही ज़्यादा गिर गया है। चलो इनका मलहम पट्टी कर देती हूँ जल्दी से।
अरे श्याम मत लो तुम, अभी राधा आंटी ठीक हो जाएंगी, नर्स दीदी आ गई है ना।
यहाँ नर्स दीदी ने चंदा और राधा का मलहम पट्टी कर दिया है। चलो इनको पट्टी तो मैंने बांध दी है, अब ये जल्दी ठीक हो जाएंगे। अच्छा ठीक है सोनम, मैंने दोनों को पट्टी बांध दी है, अब ये दोनों जल्दी ठीक हो जाएंगे और दोनों को जल्दी होश भी आ जाएगा। तभी राधा और चंदा को होश आने लगता है। अरे अरे राधा तुम ठीक तो हो ना, ज़्यादा चोट तो नहीं लगी ना तुम्हें? हाँ हाँ दीदी मैं बिल्कुल ठीक हूँ। ये बोलकर राधा और चंदा उठकर बैठ जाती हैं।
अरे देखो श्याम, मम्मी और राधा आंटी ठीक हो गए हैं, चलो चलो हम चलते हैं उनके पास। अरे मम्मी आप लोग ठीक तो हैं ना, आप तो बहुत ही जोर से गिर गए थे। वो तो अच्छा हुआ कि नर्स दीदी यहीं से जा रही थी।
अच्छा तो मैंने तुम दोनों को दवाई लगा दी है, लेकिन तुम्हें इतना ज़्यादा चोट कैसे लगा?
अरे नर्स दीदी अब हम आपको क्या बताएं, हम बहुत ही जल्दी जल्दी कर रहे थे इसीलिए ऐसा हुआ।
इसीलिए हमें कभी जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। अच्छा, घबराने की कोई बात नहीं है, मामूली सी चोट है, बस खून थोड़ा ज़्यादा गिर गया है। और हाँ, अगली बार से थोड़ा ध्यान रखना गाड़ी चलाते वक्त, हमें गाड़ी धीरे और अच्छे से चलानी चाहिए।
हाँ नर्स दीदी, मम्मी सेल के चक्कर में कुछ ज़्यादा ही जोर से गाड़ी चला रही थी।
वैसे चंदा, सोनम बहुत ही ज़्यादा बहादुर है, वो डरने के बजाय जल्दी से मेरे पास आ रही थी। अच्छा, जो हुआ वो हुआ, आखिर हमें सीख तो मिली। <laughs> दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए।